देखो इस चार्ट में क्या बना हुआ है पेड़ पौधे और इसमें हमारे फेफडों की जखे क्या लगी हुई है पत्तिया इससे यह पता चले हम लोग को सास लेने के लिए कौन सी गयस जरूरी है और हमें ऑक्सीजन गयस मिलती कहां से है पेड़ पौधो से अगर हमारे पे नहीं नहीं लेपाएंगे ना तो इसलिए यहां पर क्या लिखा है प्रक्रति काना करें हरड आओ बचाएं सूखी धर्ति करें पुकार हर याली से करें पेड़ है तो बन है तो बरसात है बरसात है तो जल है जल है तो जीवत है तो हमें पेड़ पौधों को कभी नहीं काटना चाहिए हमें ज्यादा से ज्यादा पेड़ पौध है हमारी धर्ति मा कहती है कि हमारा श्रंगार किस से करो पेड़ पौधों से क्योंकि अगर हमारे पेड़ पौध है तभी हम जीवित रह पाएंगे है न दिमें!